Hello everyone, welcome to study IQ PCS. तो दोस्तों, क्लाइमेटोलॉजी सेक्शन को वापस कंटिन्यू करते हुए आज हम जो वीडियो बनाने वाले हैं that is on atmospheric pressure belt, या उसको बोलते हैं pressure belt and wind system. Already आपके बोर्ड पे आपको दिख रहा है लिखा हुआ। दोस्तों देखिए, प्रेशर बेल्ट और विंड सिस्टम जितना भी टीचर्स पढ़ाते हैं और ज्योग्राफी की जिनको काफ़ी अच्छी नॉलेज है, वो आपको यही बोलेंगे कि सबसे मुश्किल, सबसे चैलेंजिंग भी टीचर के लिए यही है पढ़ाना टॉपिक, और सबसे चैलेंजिंग भी आपके स्टूडेंट्स के लिए इसको समझना होता है, क्योंकि ये बहुत इमेजिनेटिव टॉपिक है, वेरी इमेजिनेटिव, और अभी भी इन चीज़ों पर बहुत रिसर्च चल रही है, राइट। और जो भी क्लाइमेट चेंज हो रहा है, राइट, जो भी रेनफॉल इंडिया में आपको देखने को मिलती है, जो अभी दिल्ली में और गुड़गांव में जो कल हल्की हल्की रेनफॉल हुई, राइट, ये सब जो है अगर इसकी अंडरस्टैंडिंग आपको बेटर बनानी है तो आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से आना चाहिए। साथ में क्लाइमेटोलॉजी के बाद जो टॉपिक स्टार्ट होता है उसका नाम है ओशनोग्राफी। ओशनोग्राफी के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, प्रीलिम्स में, मेंस में बहुत बार उसके रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, उसका नाम है ओशन करेंट्स। इस बार भी जेकेपीएससी के क्वेश्चन में, पेपर में 2023 के प्रीलिम्स के पेपर में ओशन करेंट्स के बारे में पूछा हुआ था। तो ये ओशन करेंट्स की डेवलपमेंट कैसे होती है, कैसे ओशन के वाटर एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करते हैं, वो तब तक आपको समझ नहीं आएगा जब तक आप इस प्रेशर बेल्ट और विंड सिस्टम को समझ ना लें। दोस्तों आइए कंटिन्यू करते हैं इस प्रेशर बेल्ट को। अभी तक जो हमने चीजें पढ़ी वो हमने ये पढ़ा कि जब भी जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उसका रिलेशन किसके साथ है दोस्तों, आपका टेम्परेचर के साथ एक रिलेशन है। वो रिलेशन क्या है, उल्टा, मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमेशा हाई होगा। जब मैं बोलता हूं एटमॉस्फेरिक प्रेशर हाई होगा मतलब अर्थ के सरफेस के ऊपर एयर का दबाव ज्यादा तब होगा जब वहां पे टेम्परेचर क्या होगा जी, कम होगा, यानी कि सर्दी होगी। डन। और दूसरी बात, जब भी मैं बोलूं कि भाई आपका जो अर्थ के सरफेस के ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर लो है, मतलब एयर का दबाव कम है, वो कब कम होगा, जब टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा होगा। ये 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 याद रखिएगा, ये वैसा ही यूनिवर्सल ट्रूथ है जैसा हम क्या कहते हैं, हमेशा ये पढ़ते हैं सन राइजेस फ्रॉम ईस्ट, हमने पढ़ा है ना, तो ये वैसा ही है कि जब भी टेम्परेचर ज्यादा मिलेगा आपको अर्थ सरफेस के ऊपर, राइट, तो जब मतलब दिल्ली में जब जब गर्मी है, दिल्ली में जब गर्मियां होती हैं तब एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या रहता है, एयर का दबाव हमेशा क्या रहता है बच्चा, कम रहता है अर्थ के सरफेस पे, राइट। और जब भी आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर का दबाव ज्यादा, जैसे अभी दिल्ली में सर्दी है तो अर्थ सरफेस के ऊपर आपको एयर का दबाव क्या मिलेगा, ज्यादा मिलेगा, ये समझ लीजिएगा, ठीक है। तो अब इसी को देखते हुए हमने क्या देखा कि हमारे जो धरती के सरफेस के ऊपर कुछ परमानेंट बेल्ट्स हैं, राइट, धरती के सरफेस के ऊपर आपको कुछ परमानेंट बेल्ट्स मिलती हैं, राइट। अब सबसे पहले हम उसी को पढ़ेंगे। अब वो बेल्ट जो आपको इक्वेटर के पास मिलती है। मुझे बताओ, हमने ऑलरेडी पहले पढ़ा है कि इक्वेटर में जो है वो टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, right. Equator direct rays receive करता है, इसलिए यहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहता है। अगर टेम्परेचर ज्यादा है तो इक्वेटर के सरफेस के ऊपर एयर का दबाव क्या होगा, कम होगा। इसीलिए जहां जहां से इक्वेटर पास होता है वहां पे जो बेल्ट मिलती है उसको हम बोलते हैं इक्वेटोरियल, क्या बोलते हैं, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। क्या बोलते हैं, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। मेरी बात क्लियर होगी? लो प्रेशर मतलब यहां पे गर्मी ज्यादा होने के कारण इस पूरे रीजन में, इस पूरे बेल्ट में एयर का दबाव क्या रहता है, कम रहता है। अब ये जो बेल्ट है ये कहीं ना कहीं किसी ना किसी सर्टेन पॉइंट तक एक्सटेंड कर रही होगी। ऐसा तो नहीं है ना कि भाई मैंने यहां पे पांव रखा और आगे पांव रखा तो लो प्रेशर बेल्ट खत्म हो गया, नहीं, ये कहीं ना कहीं एक्सटेंड कर रही है। तो इसका एक्सटेंशन जो है वो है आपका 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ, इक्वेटर के 10 डिग्री नॉर्थ ऊपर, 10 डिग्री साउथ नीचे। दोस्तों अभी भी किसी को अगर 10 डिग्री नॉर्थ और 10 डिग्री साउथ के बारे में नहीं पता है तो कमेंट सेक्शन में लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड को लेके वीडियो का लिंक होगा, उस पर पहले क्लिक करें, लैटिट्यूड्स को अच्छे से पढ़ें। जब लैटिट्यूड समझ आ जाए तभी उसके बाद आप इस टॉपिक पे आइएगा, ऐसे इसको समझने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो अब मुझे बताओ इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट का ओरिजिन किस पे डिपेंड किया, हीट पे। हीट मतलब हीट ज्यादा है, हीट ज्यादा है, हीट को हम थर्मी बोलते हैं, इसीलिए इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट को क्या बोलते हैं, thermally induced, thermally induced low pressure belt, thermally induced low pressure belt मतलब इस बेल्ट के बनने का कारण ही क्या है, आपका टेम्परेचर का ज्यादा होना। और ये थ्रू आउट ईयर एग्जिस्ट करता है, ये परमानेंट है। अब अगर आप इक्वेटर, इक्वेटर जहां जहां से पास हो रहा है, फॉर, फॉर एग्जांपल इक्वेटर पास होता है एशिया में इंडोनेशिया से, कहां से पास होता है, इंडोनेशिया कंट्री से, राइट। आपके अफ्रीका में कहां से पास होता है बच्चा, कीनिया से पास होता है। DRC Democratic Republic of Congo से पास होता है, कांगो से पास होता है। आप यहां जाके चेक करिए, थ्रू आउट ईयर आपको क्या मिलेगा, एयर का प्रेशर लो मिलेगा, because यहां पे टेम्परेचर ज्यादा है। क्यों? क्योंकि यहां से इक्वेटर पास होता है। क्लियर हो गया, डन, कोई दिक्कत तो नहीं। अब दोस्तों एक और बेल्ट जो हीट के कारण बनी है, 70 डिग्री नॉर्थ और 70 डिग्री साउथ दोनों हेमिस्फीयर में मिलती है। और यहां पे हमने पहले ही देखा कि यहां पे टेम्परेचर बहुत कम है क्योंकि ये सूरज की इनडायरेक्ट यानी ऑब्लिक या स्लांटिंग रेज रिसीव करता है। वो क्यों करता है, हमने ऑलरेडी पढ़ा, it is because of the shape of the earth. क्या? शेप ऑफ द अर्थ की वजह से। अब यहां पे temperature is very low, temperature is low, temperature low है तो मतलब क्या है, सर्दियां। तो मुझे बताओ जब सर्दियां हैं तो वहां पे एयर ठंडी होगी, एयर इकट्ठी होगी, एयर दबाव ज्यादा डालेगी। तो यहां पे जो प्रेशर बेल्ट मिलता है उसको हम क्या बोलते हैं, पोलर हाई प्रेशर बेल्ट। क्या बोलते हैं हम उसको, पोलर हाई प्रेशर बेल्ट।
क्लियर हो गया मेरे दोस्तों, समझ आ गया, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, है ना। अब ये भी किसके कारण बना है? हीट की डेफिसिट, हीट की कमी की वजह से, इसलिए हम इसको ये भी क्या बोलते हैं? थर्मल प्रेशर बेल्ट। क्या बोलते हैं? Thermal pressure belt. अब मुझे बताएं बच्चा, हमें पता चल गया कि हीट के कारण हमारी अर्थ में तीन परमानेंट बेल्ट्स मिलती हैं, उनमें से एक है लो प्रेशर बेल्ट, मतलब जहां पे एयर का दबाव कम है, दो है high pressure belt. Latitudinal extent कितना है समझ आ गया दोनों में, तो कितनी बेल्ट से जो हीट के कारण बनी है? तीन बेल्ट्स। अब क्वेश्चन मेरा यह है कि अगर आप देखेंगे ध्यान से तो आपको पता चलेगा, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भाई सहारा डेजर्ट, ध्यान से सुनिएगा, Sahara desert, Thar desert, done. Dubai country के बारे में बात करूं, यहां पे भी डेजर्ट मिलता है। सऊदी अरेबिया, याद करिए सब हमने, अब जिसको ये कंट्रीज नहीं पता कहां है वो वर्ल्ड मैप जाके देखें। वर्ल्ड मैप में मैंने ऑलरेडी इनको कवर करवा लिया है। वर्ल्ड मैप का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स में शेयर कर दूंगा, जरूर जाके पहले वो देखिए, तभी इन चीजों का फायदा बचा, राइट। अब आपको पता है दुबई में, सऊदी अरेबिया में कितनी गर्मी होती है, राइट। ये जो, जो एरियाज में लिख रहा हूं बहुत गर्मी होती है यहाँ पे। तो मुझे बताइए दोस्तों, यहां पे अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, डन, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होना चाहिए बच्चा? लो होना चाहिए, बट एटमॉस्फेरिक प्रेशर हाई है। अब उल्टा हो गया, मैं जो अभी तक पढ़ा रहा था उसका बिल्कुल उल्टा चल रहा है, है ना। कि जब हमने देखा कि आमतौर पे क्या हो रहा है कि जब भी टेम्परेचर ज्यादा होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, लेकिन अब हम देख रहे हैं जहां पे टेम्परेचर ज्यादा है वहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होने के बजाय क्या है, ज्यादा है। मतलब टेम्परेचर कारण तो नहीं है इस हाई एयर दबाव के पीछे, इसके पीछे कारण कोई और है। और ये कहां मिलता है, मैं इसी जगह में बना रहा हूं, ये, ये बना रहा हूं, ये 25 डिग्री नॉर्थ और 35 डिग्री नॉर्थ, मतलब इसी रीजन में आपको थार डेजर्ट मिलेगा, Dubai Sahara desert, Persian Gulf, पूरा ईरान इराक इसी बेल्ट में है, अफगानिस्तान इसी बेल्ट में है। मैं बोल रहा हूं कि गर्मियों में गर्म टेम्परेचर बहुत ज्यादा होने के बाद भी यहां पे आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या मिलेगा भैया, ज्यादा मिलेगा। अब इसके पीछे भाई हमें यह बात समझ आ गई कि टेम्परेचर कारण नहीं है ना, टेम्परेचर रीजन नहीं है। बोला इसके पीछे कारण क्या है, इसके पीछे कारण है डायनामिक फोर्सेस। क्या कारण है बच्चा? Dynamic forces.
ठीक है। और ये डायनेमिक फोर्सेस या डायनेमिक फैक्टर्स क्या क्या हैं दोस्तों? सबसे पहले कोरियोलिस फोर्स, क्या है? Coriolis force. सबसे पहले क्या है जी? Coriolis force. फिर सेकंड आ गया आपका पाइलेशन ऑफ एयर। क्या आ गया आपका? Pylation of air. बच्चा पाइलेशन का मतलब क्या है? एयर का इकट्ठा होना एक जगह पे, एयर का इकट्ठा हो जाना। फिर थर्ड क्या है आपका? फ्रिक्शनल फोर्स। क्या है बच्चा? Frictional force. थर्ड क्या है? Frictional force. अब सिंपल एक बात बताता हूं बच्चा, देखो फ्रिक्शनल फोर्स के अपोजिट, जब आप चल रहे हो तो आपको जो अपोजिट फोर्स लगती है और आपकी वेलोसिटी को रिटार्ड करती है, कम करती जाती है, उसको हम क्या बोलते हैं? फ्रिक्शनल फोर्स बोलते हैं। अब एक बात मैं सिंपल बताता हूं, पाइलेशन ऑफ एयर क्या क्या एयर का इकट्ठा होना, ये समझ आ गया। फ्रिक्शनल फोर्स क्या हो गया? अपोजिट फोर्स, जो आपकी स्पीड को क्या करती है, आपकी वेलोसिटी को क्या करती है भाई, कम करती है। क्लियर है? किसी भी मूवमेंट को क्या करेगी? कम करेगी। अब व्हाट इज कोरियोलिस फोर्स? दोस्तों कोरियोलिस फोर्स को समझने से पहले एक चीज बताता हूं। आपने एक सॉन्ग सुना होगा तो बोलो ओम शांति ओम, है ना, शांति शांति ओम, ऋषि कपूर का। और ऋषि कपूर जब ये सॉन्ग गा रहे होते हैं तो जिस प्लेटफॉर्म के ऊपर वो नाच रहे होते हैं, उस प्लेटफॉर्म आप देख रहे हो प्लेटफॉर्म क्या होता है, घूम रहा होता है। तो जब भी वो चलने की कोशिश करते हैं या डांस करने की कोशिश करते हैं तो वो जिस जगह पे डांस कर रहे होते हैं वहां से वो मूव कर जाते हैं, वहां से क्या तो मूव कर जाते हैं। हालांकि वो उस डायरेक्शन में नहीं जा रहे, वो एक ही जगह में खड़े थे, बट जिस प्लेटफॉर्म पे घूमने के कारण क्या वो क्या हो रहे, डिफ्लेक्ट हो रहे। अब अब एक सिंपल बात है, मेरी वीडियो आप देख रहे हो है ना, और मैं वीडियो बना रहा हूं, मैं आपको एक बात बोल रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं this is point A and this is point B, ठीक है। ये एक बात मैं बोल रहा हूं, आपको यहां से यहां जाना है, पॉइंट ए से पॉइंट बी में स्ट्रेट लाइन में, कोई कंडीशन नहीं रख रहा हूं, आपको सीधा चलते जाना है, कोई कंडीशन नहीं। तो मुझे बताओ कि आप स्ट्रेट लाइन में चले जाओगे? Answer is yes, 100% straight line में चले जाएंगे। अब मैं बोल रहा हूं आपको कि आपको पॉइंट ए और पॉइंट बी से स्ट्रेट जाना है, पॉइंट ए से पॉइंट बी पे स्ट्रेट जाना है, लेकिन कंडीशन ये है कि बीच में जो चीज है जहां से आप गुजरेंगे, ये चीज घूम रही है, रोटेट कर रही है। तो मुझे बताओ, the moment you will start from point A to point B, अगर ये चीज घूम रही है तो आप डिफ्लेक्ट होंगे नहीं होंगे, है ना, वो डिफ्लेक्शन होगी। मुझे बताओ अगर ये चीज घूम नहीं रही होती तो आप सीधा चलते तो आप आराम से बी पॉइंट पे पहुंच जाते, बट अगर अब ये चीज घूम रही है तो आपको एक बात समझ आ गई, अगर भैया ये चीज घूम रही है तो आप स्ट्रेट पॉइंट में जा पाएंगे, आप डिफ्लेक्ट होंगे। ये जो डिफ्लेक्शन हुई ना, ये डिफ्लेक्शन किसकी वजह से हुई? रोटेशन की वजह से। किसकी वजह से? रोटेशन की वजह से। और रोटेशन की वजह से जो फोर्स प्रोड्यूस हुई, क्या जो फोर्स प्रोड्यूस हुई जिसने आपको आपके स्ट्रेट पाथ से क्या किया, डिफ्लेक्ट किया, डाइवर्ट किया, उसको हम क्या बोलते हैं? Coriolis force. समझ आया बच्चा?
सिंपल है। कोरियोलिस फोर्स क्या है? कोरियोलिस फोर्स खुद में कोई फोर्स नहीं है। कोरियोलिस फोर्स तभी पैदा होगी जब ऑब्जेक्ट क्या कर रहा होगा भैया, घूम रहा होगा, जैसे मैं घूम रहा हूं, राइट। अब अर्थ क्या कर रही है बच्चा? रोटेट कर रही है। सिंपल सी बात, क्या अर्थ रोटेट कर रही है? Answer is yes. तो मुझे बताओ, अगर अर्थ रोटेट कर रही है, इस पे अगर कोई भी ऑब्जेक्ट आप अगर आप घुमाने की कोशिश करोगे, आप सपोज करिए कि ये अर्थ है, राइट, कोई भी चीज अगर इस पे चलाने की कोशिश करोगे तो वो डिफ्लेक्ट होगी, हंड्रेड परसेंट डिफ्लेक्ट होगी। वही डिफ्लेक्शन को जो फोर्स करती है because of rotation of earth, उसको बोलते हैं कोरियोलिस फोर्स। मेरी बात क्लियर हो गई? तो मतलब अर्थ में जब भी आपकी हवाएं हैं या पानी है या कोई भी मूविंग ऑब्जेक्ट है, जब वो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे चलेगा तो उसको डिफ्लेक्शन होगी, वो स्ट्रेट पाथ में नहीं चल पाएगा। वो डिफ्लेक्शन जो उसे हुई है, it is because of Coriolis force. और कोरियोलिस फोर्स कैसे पैदा होगी? Because of rotation of earth. क्या होगी? Rotation of earth. मेरी बात क्लियर? मतलब अगर अर्थ रोटेट नहीं कर रहा होता तो कभी डिफ्लेक्शन नहीं होती। डन बच्चा, ये बात क्लियर होगी। अब देखिए, अब देखिए, अगर ये जो कोरियोलिस फोर्स है ना, इस कोरियोलिस फोर्स का कुछ पढ़ना है हमने। मुझे एक बात बताइए, जब हमने देखा था कि धरती जो है वो कैसे रोटेट करती है, तो अगर आप नॉर्थ पोल से साउथ पोल की तरफ देखेंगे, है ना, मतलब धरती रोटेट करिए, अब ये नॉर्थ है, ये साउथ है, यहां से देखेंगे तो धरती आपको हमेशा क्या दिखेगी? एंटी क्लॉकवाइज, उल्टी घूमती हुई, राइट। और अगर साउथ पोल से देखेंगे तो धरती आपको क्या दिखेगी? क्लॉकवाइज घूमती हुई। लेकिन हम हमेशा क्या बोलते हैं, धरती क्लॉकवाइज घूम रही है कि एंटी क्लॉकवाइज? एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है, क्योंकि हम हमेशा नॉर्थ पोल से अर्थ को रोटेट करते हुए देखते हैं, साउथ पोल से नहीं देखते। क्लियर है? अब दोस्तों अगर बोल रहे हैं कि पॉइंट ए से अगर आपको पॉइंट बी पे जाना है तो यह भी यूनिवर्सल ट्रूथ है, इसको मान लो। अगर इन दोनों के बीच में ऑब्जेक्ट एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ये एरो देके मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, क्या? Anti clockwise. अगर कोई ऑब्जेक्ट एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है और अगर आप ए से बी की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो मुझे बताओ, मुझे ए से बी जाना है तो मैं ईस्टवर्ड फेस कर रहा हूं ना, तो मेरा राइट कौन सा है? राइट ये है कि राइट ये है? राइट ये है बच्चा, है ना, मैं ईस्टवर्ड फेस कर रहा हूं तो राइट ये हो गया। तो जब भी कोई ऑब्जेक्ट एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा होगा और एक मूविंग ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है, उस पाथ से गुजरने की कोशिश कर रहा है, तो हमेशा राइटवर्ड डिफ्लेक्ट होगा, राइट। अब आप देखिए नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में क्या होता है कि अगर जब भी विंड एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में चल रही है तो वह हमेशा कहां डिफ्लेक्ट होगी? अपने राइट में डिफ्लेक्ट होगी। कहां होगी? राइट में। इसको बांध लो दिमाग में, इसको डाल लो। क्यों? क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से अगर आप देखोगे तो रोटेशन क्या है आपकी, एंटी क्लॉकवाइज है।
ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज। और जब भी सदर्न हेमिस्फीयर में आप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे जाने की कोशिश करोगे तो आप हमेशा कहां डिफ्लेक्ट होगे? अपने लेफ्ट में। कहां डिफ्लेक्ट होगे? अपने लेफ्ट में। बच्चा ये बात दिमाग में डाल लो। अब देखो मैं बोल रहा हूं ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, क्या बोल रहा हूं? Northern hemisphere. अब ये जो एरो है ये किस तरफ पॉइंट कर रहा है? वेस्ट की तरफ पॉइंट कर रहा है। और अगर आप नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हैं तो मुझे बताओ ये एरो वेस्ट तरफ अगर पॉइंट कर रहा है, एरो का राइट कौन सा है? ये, लेफ्ट कौन सा है? ये। अगर मैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में तो मैं सीधे जाने के बजाय कैसे जाऊंगा? ऐसे जाऊंगा। कैसे जाऊंगा? ऐसे। क्लियर हो गया। और अगर मैं सदर्न हेमिस्फीयर में होता तो मैं डिफ्लेक्ट कैसे होता? ऐसे होता। मेरी बात क्लियर हो गई? ये लेफ्ट हो गया, समझ गए? कोई दिक्कत तो नहीं है, क्लियर है। यहां पे कोरियोलिस फोर्स समझ आया कि कोरियोलिस फोर्स क्या है? It is nothing, it is a force which owes its origin, जो किसकी वजह से ओरिजिनेट हो रहा है? अर्थ की रोटेशन की वजह से। और ये क्या करता है, कोई भी चीज अगर अर्थ सरफेस में मूव कर रही है तो उसको डिफ्लेक्ट कर देगा अपनी पोजीशन से। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कहां करेगा? राइट की ओर। मतलब मैं सीधा जा रहा हूं तो मैं यहां चले जाऊंगा, मैं अगर ऐसे चल रहा हूं तो मेरा राइट ये है, मैं अगर ऐसे चल रहा हूं तो मेरा राइट ये है। You got it, समझ गए? कोई दिक्कत तो नहीं है, पक्का। अब देखो ये मैं अगर मैं नॉर्थवर्ड साउथवर्ड फेस कर रहा हूं, राइट, तो मेरा राइट क्या ये है, मेरा लेफ्ट क्या ये है। अगर मैं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में चल रहा हूं तो मैं कहां जाऊंगा? यहां जाऊंगा। क्लियर है? और अगर मैं सदर्न हेमिस्फीयर में चल रहा हूं तो मैं कहां जाऊंगा? यहां लेफ्ट डिफ्लेक्ट होऊंगा। क्लियर हो गया, यहां समझ गए। अब <clears throat> यही है डायनेमिक फोर्सेस जो क्या करती हैं, जहां पे टेम्परेचर ज्यादा है वहां पे एयर प्रेशर कम होने के बजाय क्या कर देती हैं, ज्यादा कर देती हैं। और जहां पे टेम्परेचर कम है वहां पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज्यादा करने के बजाय एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या कर देती हैं, कम कर देती हैं। आपको ये बात क्लियर हुई, समझ गए? अब एक डायग्राम बनाई है मैंने बच्चा, देखिएगा। पहले तो बात ये है ग्लोब, राइट, ये ग्लोब, पहले ये डायग्राम देख लो, उसके बाद मैं कहां चल रहा हूं, मैं चल रहा हूं आपके इस डायग्राम में, राइट। अब देखो मैंने क्या किया यहां पे, ये जो ग्लोब है ना, ये जो ग्लोब है, इस ग्लोब को मैंने ऐसे टेढ़ा कर दिया है और खोल दिया है। मतलब ये पार्ट को मैंने क्या कर दिया, ऐसे खोल के इक्वेटर यहां रख दिया है, नॉर्थ पोल यहां है, साउथ पोल यहां, सरफेस को ऐसे फैला दिया है कुछ ऐसे। मेरी बात क्लियर हो रही है? तो मतलब वो जो ग्लोब था ऐसे, राइट, ये ग्लोब था इक्वेटर, तो इक्वेटर को मैंने यहां रखा तो इक्वेटर के यहां पे क्या आ गया, नॉर्थ पोल, और यहां पे क्या आ गया आपके साउथ पोल। अब देखो ये जो एरो है ना, ये बेसिकली एयर है। What it is, it is a air. <clears throat> ये एरो क्या है, एयर है। अब मुझे बताओ ये इक्वेटर है 10 डिग्री नॉर्थ 10 डिग्री साउथ, मतलब ये सारा सदर्न हेमिस्फीयर, ये सारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर।
इक्वेटर में एयर राइज करती है कि एयर फॉल करती है? एयर हमेशा राइज करती है। क्यों? क्योंकि इक्वेटर में बहुत गर्मी है और एयर गर्म होने के कारण एयर क्या होती है, बहुत ऊपर चले जाती है, राइट? समझ गए? Warm air always rises and expands, right? Clear है? वहीं पे पोल्स में देखो, सा-, साउथ पोल में और आपका नॉर्थ पोल दोनों दिख रहे हैं ना बच्चा। साउथ पोल और नॉर्थ पोल में एयर नीचे की तरफ डिसेंड कर रही है, नीचे गिर रही है। क्यों? क्योंकि पोल में बहुत ज्यादा ठंड है। ठंड होने के कारण एयर भी ठंड होगी, कॉन्ट्रैक्ट होगी और वो नीचे ग-, एयर भारी होगी तो भारी चीज क्या करेगी, नीचे की तरफ डिसेंड आएगी। तो यहां पे जो प्रेशर है वो क्या बना, हाई प्रेशर। क्या बना, हाई प्रेशर। क्लियर है? और यहां पे जो प्रेशर है वो क्या बना, लो प्रेशर। तो मुझे बताओ विंड कैसे चलेगी, फ्रॉम पोल्स टुवर्ड्स इक्वेटर, मतलब सरफेस पे विंड का चले पोल्स टुवर्ड्स इक्वेटर। अब आप देखिए कि इक्वेटर में आपकी एयर की हाइट देखिए कहां तक जा रही है, राइट? क्योंकि गर्म होने के कारण एयर बहुत ज्यादा हाइट पे चली जाती है। आप याद करिए मैंने आपको बोला था ट्रोपोस्फेयर। अगर आप यहां पे ग्रीन कलर की लाइन देख रहे हो, ग्रीन कलर की लाइन क्या ट्रोपोपॉज है, जहां पे ट्रोपोस्फेयर खत्म हो जाता है, right? This is the upper limit of the. अब ट्रोपोस्फेयर की हाइट यहां पे बहुत ज्यादा है, हाइट यहां पे ट्रोपोस्फेयर की पोल्स में कम है। क्यों? क्योंकि वार्म एयर बहुत ज्यादा वर्टिकल हाइट क्या कर लेती है भाई, अटेन कर लेती है। अब मुझे एक बात बताओ, हमने ट्रोपोस्फेयर में क्या पढ़ा था कि जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ जाएंगे टेम्परेचर कम होगा कि बढ़ेगा? टेम्परेचर कम होगा, उसको बोलते हैं नॉर्मल लैप्स रेट, है ना। और हमने ये भी पढ़ा था कि वो जो नॉर्मल लैप्स रेट है किस डिग्री से, है ना, या किस रेट से टेम्परेचर गिरेगा, तो हमने देखा था हर एक किलोमीटर पे 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर गिरेगा, हमने ये पढ़ा था। अब मुझे एक बात बताओ, इक्वेटर के ऊपर जो ट्रोपोस्फेयर की हाइट है that is 18 kilometre, क्या है, 18 किलोमीटर। वहीं पे आपकी पोल्स की जो हाइट है ट्रोपोस्फेयर की वो है 8 किलोमीटर। तो मुझे बताओ विद इंक्रीजिंग हाइट टेम्परेचर यहां कम होना चाहिए 18 किलोमीटर के कि 8 किलोमीटर? ध्यान से सुनना, अगर 1 किलोमीटर में 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर गिर रहा है, राइट, तो टेम्परेचर ज्यादा यहां कम होगा ना, क्योंकि इसकी हाइट 18 किलोमीटर तक है। मतलब नीचे सरफेस में टेम्परेचर का कम है पोल्स में, और ऊपर सर, ऊपर high in the air, high altitude में टेम्परेचर का कम है इक्वेटर के ट्रोपोस्फेयर में। आप मेरी बात, तभी आप देखना, मैं इक्वेटर में भी आपको ग्लेशियर्स मिलते हैं। माउंट किलिमंजारो हमने पढ़ा था, माउंट किलिमंजारो तंजानिया में मिलता है, राइट। और तंजानिया जो है <clears throat> वो इक्वेटर रीजन में पड़ता है। लेकिन किलिमंजारो के आप, आप हाइट में जाओ, इतना टेम्परेचर होने के बाद लेकिन किलिमंजारो के हाइट में जाओ आपको ग्लेशियर मिलेगा, क्योंकि विद इंक्रीजिंग हाइट वो इतनी ऊंचाई पे है कि वहां पे टेम्परेचर इतना कम हो जाता है कि ग्लेशियर्स क्या कर सकते हैं, एग्जिस्ट कर सकते हैं।
अब बच्चा यहां पे टेम्परेचर इससे ज्यादा कम है, जिसकी वजह से अब एयर क्या करती है, अपर ट्रोपोस्फेयर में दोनों तरफ मूव करना स्टार्ट करती है, नॉर्थ पोल भी साउथ पोल मूव कर रही है। आप मेरी बात समझे क्या हुआ, इक्वेटर में एयर राइज करी, ऊपर गई, ठंडी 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 होती होती बहुत ठंडी होगी, और वहीं पे इसके कंपैरेटिव एयर यहां पे बहुत ज्यादा ठंडी है क्योंकि इसकी हाइट ज्यादा होने के कारण इसका टेम्परेचर कम है। अब एयर दोनों तरफ फ्लो करना स्टार्ट होगी, नॉर्थ पोल भी साउथ पोल। वाइल फ्लोइंग, अब मुझे एक बात तो, जब एयर चल रही है इसको अपोजिट फोर्स लगेगी, फ्रिक्शनल फोर्स लगेगी, तो इसकी वेलोसिटी क्या होती जाएगी, कम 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 कम। जैसे ही ये 25 डिग्री से 35 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड के बिल्कुल अपर एयर में पहुंचेगी तो वहां पे इसकी वेलोसिटी हो जाती है जीरो, और वहां पे एयर क्या करती है, बिल्कुल रुक के इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाती है। क्या होती है, इकट्ठा। इसी को क्या बोलते हैं, पाइलेशन ऑफ एयर। अभी मैंने आपको बताया था। अब मुझे एक बात बताओ, जब एयर इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगी, layer by layer layer by layer इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाएगी, क्या उसकी डेंसिटी बढ़ेगी, क्या वो भारी होगी? तो वो भारी होती है और वो नीचे की तरफ गिरना स्टार्ट करती है। अब आप ध्यान से सुन, ध्यान से देखिएगा, अभी आप अपने हाथ पे शायद कोई भी एयर का दबाव फील ना कर रहे हो, लेकिन आप एक बार अपने माउथ से एयर को ब्लो करें अपने हाथों के डायरेक्शन की तरफ, आप देखना आपके इसके ऊपर क्या होगा, आपको एयर प्रेशर फील होगा। फील कीजिए आप, आप जैसे ब्लो करेंगे अपने हाथों के ऊपर तो you will feel what, कि एयर प्रेशर जो है वो बढ़ रहा है, क्योंकि एयर, एयर ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है। अब यहां पे एयर इकट्ठी होगी, एयर इकट्ठी क्यों हुई? क्योंकि जब वो अपर ट्रोपोस्फेयर इक्वेटर से चलना स्टार्ट पोल्स की तरफ, उसकी वेलोसिटी कम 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 यहां पे ऑलमोस्ट जीरो हो गई और यहां रुक गई। अब पीछे से तो एयर कंटिन्यूसली आ रही है, तो एयर बाय फोर्स क्या होती है, एयर नीचे की तरफ गिरना स्टार्ट करती है, डेंसिटी बहुत बढ़ गई। अब जब एयर नीचे की तरफ आ रही है, ऊपर से नीचे की तरफ गिर रही है, दबाव डालेगी कि नहीं डालेगी, है ना? क्या ये एयर दबाव डाल सकते नहीं, क्योंकि एयर ऊपर की तरफ जा रही है। अब जब एयर नीचे की तरफ आ रही है तो दबाव डालेगी। हालांकि यहां पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, क्या है बच्चा, टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, लेकिन प्रेशर भी बहुत ज्यादा है। It is because of pilation of air and frictional force. Clear हो गया, समझ गए? तो इसी बेल्ट को, ये जो बेल्ट है जो 25 डिग्री से 35 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड में मिलती है और सेम इसी लैटिट्यूड में सदर्न हेमिस्फीयर मिलती है, उस बेल्ट को हम क्या बोलते हैं, sub tropical, sub tropical high pressure belt. क्या बोलते हैं, sub tropical high pressure belt. बच्चा कौन से लेके किन लैटिट्यूड्स के बीच में, ये याद रखना आपको, 25 degree north and 35 degree north in northern hemisphere और 25 degree south and 35 degree south in southern hemisphere. याद रहेगा बच्चा, क्लियर है, समझ गए? और ये किसके कारण बनी है, क्या टेम्परेचर कारण है? नो। क्या कारण है इसके पीछे? डायनामिक रीजंस हैं। वो क्या है आपके, pilation of air, Pilation of air and frictional force, and क्या है आपका फ्रिक्शनल फोर्स। क्लियर हो गया? तो देखिए ना, अब जब भी आप पढ़ोगे, आप पढ़ोगे सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट क्या है, डायनेमिक प्रेशर बेल्ट है, आप देखना कभी पढ़ोगे, ठीक है। डायनेमिक प्रेशर बेल्ट किसकी वजह से बनी, तो आप पढ़ोगे the air which rises at equator, ठीक है, after deflecting at upper troposphere it diverts towards what, north pole and south pole, and while moving towards what, north pole, जो एयर क्या होती है, पाइल अप होना स्टार्ट हो जाती है because of very low velocity. Low velocity क्यों ही, ऑपोजिट फोर्स लग रही है, पाइलेशन हो गया। क्लियर है बच्चा, समझ गए। अब मुझे एक बात बताना, जब मैं एयर को ब्लो कर रहा हूं तो एयर की क्या पर्टिकुलर डायरेक्शन है, क्या क्या एयर सिर्फ यहां जा रही है या एयर यहां जा रही है? एयर कहीं पे भी जा रही है, ऊपर से ब्लो करोगे एयर यहां पे भी जाएगी, यहां पे भी जाएगी, कहीं पे भी जाएगी। तो अब ये जो एयर जो यहां से कहां से आपके सरफेस पे, ये अपर सरफेस है, ये सरफेस है, सरफेस से कहां की तरफ ब्लो करना स्टार्ट हुई आपकी, रुकिएगा रुकिएगा, सरफेस से कहां से ब्लो करना स्टार्ट हुई, from sub tropical high pressure belt to equator low pressure belt, उसको हम बोलते हैं ट्रेड Winds. याद रखेंगे, क्या बोलते हैं हम उसको, ट्रेड Winds. तो ट्रेड Winds क्या है बच्चा, दोनों तरफ, दोनों तरफ ट्रेड Winds क्या है, ट्रेड Winds वो Winds हैं जो कहां से कहां चलती हैं, सरफेस पे ऊपर, सरफेस के ऊपर, कहां से कहां से, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट से इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट की तरफ। क्लियर है मेरे दोस्तों, समझ आ गया, यहां पे कोई दिक्कत तो नहीं है। आगे चले बच्चा। अब देखिए, अब <clears throat> पोल पे तो क्या है, दोनों पोल पे क्या है भैया, हाई प्रेशर है, तो विंड तो हाई लो से आएगी। अब यहां से हवा चलना स्टार्ट होती है सरफेस पे, अब ऊपर से जो हवा है वो भी इस डायरेक्शन में आ रही है। अब मुझे बताएं, जो इस रीजन से पोल्स की तरफ जो हवा आ रही है वो गर्म होनी चाहिए कि ठंडी होनी चाहिए? ऑब्वियसली गर्म। सहारा डेजर्ट से जो हवा चलेगी मुझे बताओ वो क्या ठंडी होगी क्या, है ना? जो राजस्थान में जो हवा चलती है वो ठंडी है क्या? दुबई में जो हवा चलती है ठंडी है क्या? लेकिन जो पोल से चलेगी, जो आर्कटिक से आ रही है, अंटार्कटिक से आ रही है, वो ठंडी है। अब आप कभी भी देखिएगा, जब भी ये ठंडी हवा और गर्म हवा जब आ रही है, ठीक है, ये आती हैं और किस जगह में आके दोनों मिलती हैं, 45 डिग्री नॉर्थ से 65 डिग्री नॉर्थ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में सेम लैटिट्यूड में मिलती हैं। अब कभी भी याद रखिएगा बच्चा, जब भी कोल्ड एयर और वार्म एयर ऑपोजिट साइड से, ये सपोज करो ये वार्म एयर है और ये क्या है बच्चा आपकी कोल्ड एयर है, डन। जब भी कोल्ड एयर और वार्म एयर दोनों जब जिस पॉइंट पे आके मिलेंगी उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, फ्रंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको, फ्रंट बोलते हैं। What we call it, we call it front.
समझ गए? और याद रखिए, क्या कोल्ड एयर वार्म एयर के कैरेक्टरिस्टिक बिल्कुल सेम होंगे? नहीं। कोल्ड एयर का टेम्परेचर क्या होगा बच्चा? बहुत कम। वार्म एयर का टेम्परेचर क्या होगा? ज्यादा। अगर वार्म है तो इसमें ह्यूमिडिटी, वाटर का कंटेंट आपको क्या मिलेगा? ज्यादा मिलेगा। कोल्ड है तो इसमें ह्यूमिडिटी क्या मिलेगी आपको? ह्यूमिडिटी क्या मिलेगी? कम मिलेगी। इसकी डेंसिटी क्या होगी? ज्यादा होगी। इसकी डेंसिटी क्या होगी बच्चा? कम होगी। मेरी बात क्लियर हो रही है? समझ रहे हो? तो क्या दोनों मिल रहे हैं? दोनों हो गए ना, एक हो गया इंडिया, एक हो गया पाकिस्तान, तो दोनों मिल पाते हैं कभी? रहता ना कॉन्फ्लिक्ट। तो जब भी cold air warm air converge करने की कोशिश करती है तो ये मिक्स नहीं हो पाते, कंप्लीटली कभी भी मिक्स नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि इनकी जो करेक्टरिस्टिक है बिल्कुल डिफरेंट है। करेक्टरिस्टिक क्या है? टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, डेंसिटी बिल्कुल सेम नहीं है। अब भारी कौन सी है? आपकी कोल्ड एयर। हल्की कौन सी है? आपकी वार्म एयर। तो भारी एयर क्या करती है? वार्म एयर को क्या करेगी? वार्म एयर को भारी एयर क्या करती है भैया? आपकी उठा लेती है ऊपर, राइट, ऊपर उठा लेती है। और जब ये कोल्ड एयर वार्म एयर को पुश कर रही होती है तो ये भी बाय फोर्स क्या होती है? ऊपर की तरफ जाती है। अब ये है सरफेस, ध्यान से सुनिएगा बच्चा, ये जो मैं ग्रीन बना रहा हूं ये है अर्थ सरफेस। अर्थ सरफेस के ऊपर क्या हो रहा है? कोल्ड एयर भी चल रही है, राइट, और वार्म एयर भी चल रही है। अब जब कोल्ड एयर वार्म एयर क्या मिक्स हो पाएंगे? नहीं। क्यों नहीं मिक्स हो पाएंगी? करेक्टरिस्टिक बिल्कुल डिफरेंट है, राइट। तो कोल्ड एयर वार्म एयर को क्या करती है भाई साहब? फोर्स करती है, और जिसे वार्म एयर ऊपर जाती है, नीचे कोई भी एयर ना होने के कारण, जब एयर ही नहीं है तो प्रेशर क्या होगा? When there is no air और वेरी लेस एयर, तो pressure will be, pressure will be low. Pressure क्या होगा? लो। तो अब आप देखिए, अभी आप जाइए यूरोप, मुझे बताइए कनाडा में ठंड है कि गर्मी है, बताइए मुझे। शाबाश। यूरोप के कुछ रीजन्स बताता हूं मैं आपको, जर्मनी बताता हूं आपको, राइट, आपको रीजन बताता हूं, यूक्रेन बताता हूं, रशिया, यहां पे ठंड बहुत ज्यादा है, प्रेशर जाके चेक करिए, प्रेशर लो होगा। प्रेशर क्या होना चाहिए था? हाई। बोला ये इसलिए है because of what? Formation of front. Front कैसे बनते हैं? When two contrasting, two different air masses converge, और वहां पे कन्वर्ज होने के कारण क्या होगा भैया? ना कोल्ड एयर ना वार्म एयर मिक्स हो पाएंगी। कोल्ड एयर भारी होने की वजह से हल्की एयर मतलब वार्म एयर को ऊपर उठा लेगी, जिसकी वजह से नीचे बहुत कम एयर होगी, तो प्रेशर क्या बनेगा? लो। ऑल्दो टेम्परेचर क्या है? बहुत ज्यादा कम है, प्रेशर क्या होना चाहिए था? ज्यादा, प्रेशर भी क्या है? लो। क्या कारण टेम्परेचर है? नहीं। कारण क्या है? Movement of what? Two what airs in.
Towards each other, right? क्या टुवर्ड्स ईच अदर? बच्चा क्लियर है, यहां पे कोई दिक्कत तो नहीं है। अब देखिए दोनों जगह ये हो रहा है, कोल्ड एयर आ रही है पोलर रीजन से, वार्म एयर आ रही है आपके सब ट्रॉपिकल रीजन से, मिले और इनने क्या बना दिया भैया, फ्रंट बना दिया। समझ गए? अब <clears throat> ध्यान से सुनिएगा जो मैंने अभी तक बता, बताया, राइट। अब जो सब ट्रॉप एक अच्छे से बना लेते हैं बच्चा, या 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 रुकिए, या रुकिए, मैं इसको उठाता हूं, कोई बात नहीं। अब देखिए बच्चा, हमें अब पता चला है कि Pressure Belts जो हैं वो कितने टाइप की हैं। Pressure Belts हैं बच्चा दो टाइप की। कौन कौन सी प्रेशर बेल्ट है बच्चा, कौन कौन सी प्रेशर बेल्ट है, कितने टाइप की प्रेशर बेल्ट है? दो टाइप की। एक है थर्मल प्रेशर बेल्ट, क्या थर्मल पीबी लिख रहा हूं प्रेशर बेल्ट, आप समझ जाना, जिसमें से वन क्या है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट, देख लिया हमने, और टू क्या है पोलर हाई प्रेशर बेल्ट, जिनका सीधा कारण क्या है टेम्परेचर, इसलिए हम इनको बोलते हैं thermal what induced pressure belt. लेकिन बाकी जो Pressure Belts जो बनी है उनके कारण पीछे क्या है, डायरेक्ट हीट नहीं है, वो क्या आपके डायनेमिक रीजंस, जिसमें हमने क्या डिस्कस किया अभी, अभी डिस्कस किया हमने Coriolis force, frictional force, pylation of air. अब कितनी बेल्ट है बच्चा टोटल फोर, ये कितनी है बच्चा थ्री, तो दो कौन सी हैं, दो हैं आपकी sub tropical high pressure belt. क्या है sub tropical high pressure belt. कहां मिलती है बच्चा, कहां मिलती है मुझे बताओ? 25 डिग्री नॉर्थ और नॉर्थ से लेके 25 degree north to 35 degree north northern hemisphere में, और 25 degree south to 35 degree south कहां पे, सदर्न हेमिस्फीयर में, ठीक है। उसके बाद आपकी और क्या मिल रही है, और एक और दो बेल्ट्स और हैं जो क्या है आपकी sub polar low pressure belt. क्या है, sub polar low pressure belt, ठीक है, जो कहां से कहां मिल रही है आपकी 45 degree to 65 degree north in northern hemisphere and 45 degree south to 65 degree south in southern hemisphere. बच्चा यहां तक क्लियर है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, समझ आया अच्छे से? अब चल रहे हैं बच्चा आगे, देखिए अब चल रहे हैं आगे, ये ये उतार लेना, हो गया क्लियर। अब यहां देखिए आप थोड़ा सा आइए, यहां पे इसको उतार लिया ना बच्चा, इसको उतार लें, इसको उतार लेना, पॉज करके इसको उतार लेना, ठीक है। अब देखिए यहां पे 10 डिग्री ये बना रहा हूं, नीचे आप खुद देख लेना, है ना, ये आसान कर दिया मैंने आपके लिए बहुत। 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ के बीच में है इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट। फिर उसके बाद 25 डिग्री नॉर्थ से आपका 35 डिग्री नॉर्थ में क्या है, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट। उसके बाद आपका 45 डिग्री नॉर्थ से, ठीक है, इधर लिख रहा हूं, 45 डिग्री नॉर्थ से 65 डिग्री नॉर्थ में सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट, और आपका 70 डिग्री नॉर्थ से नॉर्थ पोल आपका क्या मिल रहा है, polar high pressure belt. Same सीधा नीचे 10 डिग्री नॉर्थ से 10 degree south equator low pressure belt, 25 degree south से 35 degree south sub tropical high pressure belt, 45 degree south से 65 degree south sub polar low pressure belt, और 70 डिग्री साउथ के बियॉन्ड क्या है आपका पोलर हाई प्रेशर बेल्ट। इनमें से हीट के कारण कौन कौन सी बनी है, एक इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट, दो पोलर हाई प्रेशर बेल्ट। बाकी किसके कारण बनी है, pilation of air, frictional force, Coriolis force. Clear है, समझ गए, कोई दिक्कत तो नहीं, यहां पे समझ आ गया। अब चलूं आगे। अब देखिए टोटल बेल्ट्स थर्मल को भी इंक्लूड करें और आपका इक्वेटोरियल प्रेशर बेल्ट को भी इंक्लूड करें, तो मुझे बताएं कितनी Pressure Belts हैं, सात। How many, seven. Seven में से तीन थर्मली इंड्यूस्ड प्रेशर बेल्ट और बाकी आपकी चार जो है वो क्या है आपका डायनेमिक Pressure Belts. अब दोस्तों विंड हमेशा कब चलती है, जब प्रेशर डिफरेंस आता है, और विंड हमेशा कैसे चलेगी, हाई टू लो चलेगी। क्या चलेगी, हाई टू लो। अब देखिएगा ध्यान से, अब ध्यान से देखिएगा, मैं इन सबको इरेज कर रहा हूं बच्चा, इन सब चीजों को इरेज कर रहा हूं। इसी Pressure Belts के, ये इन इन Pressure Belts को हम क्या बोलते हैं बच्चा, ग्लोबल Pressure Belts. क्या बोलते हैं, ग्लोबल प्रेशर बेल्ट। और अगर आपको कोई पूछे कि विंड की ओरिजिन किसकी वजह से होती है, तो आप बोलोगे बिकॉज ऑफ प्रेशर ग्रेडियंट। आप थोड़ा सा फंस गए कि प्रेशर ग्रेडियंट भैया क्या है, है ना, बिकॉज ऑफ प्रेशर। विंड का ओरिजिन किस पे डिपेंड करता है, प्रेशर ग्रेडियंट। कुछ नहीं है, प्रेशर ग्रेडियंट मतलब प्रेशर डिफरेंस। और प्रेशर डिफरेंस कितने तरीके के बचा, दो ही तरीके के, या तो हाई प्रेशर होगा या तो लो प्रेशर होगा। और ये जब प्रेशर डिफरेंस आएगा तो एयर मूव करना स्टार्ट कर देगी हॉरिजॉन्टली, उसको क्या बोलेंगे हम, विंड। आप मुझे बताओ पूरे ग्लोब में कितने Pressure Belts मिल रहे हैं, सेवन। तो भैया इन्हीं सेवन प्रेशर बेल्ट की वजह से ये पूरे साल रहते हैं, इन्हीं सेवन प्रेशर बेल्ट की वजह से जो विंड पूरे साल चलती है, पूरे साल, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, जो विंड पूरे साल चलती है उनको हम क्या बोलते हैं, planetary winds. What we call them, we call them planetary winds. क्या बोलेंगे हम उनको, प्लैनेटरी विंड्स और, और परमानेंट विंड्स, याद रखिएगा, और परमानेंट विंड्स और ग्लोबल विंड्स, क्या बोलेंगे हम उनको, ग्लोबल विंड्स, ठीक है, और प्रीवेलिंग विंड्स, याद रखिएगा। ये चार नाम बता दिए मैंने आपको, प्रीवेलिंग विंड्स।
क्या है बच्चा? <clears throat> ये वो विंड्स हैं जो पूरे साल चलती हैं because of global pressure difference या प्रेशर ग्रेडियंट। वो दिख रहा है ना हमें साथ, ग्लोबल, पूरे ग्लोब में प्रेशर ग्रेडियंट, इनकी वजह से। अब ये जो प्लैनेटरी विंड्स, परमानेंट विंड्स या ग्लोबल या प्रिवेलिंग विंड्स हैं, ये तीन टाइप की हैं। एक है बच्चा सबसे पहले ट्रेड विंड्स, क्या है? Trade winds. बी है आपका बच्चा क्या? <clears throat> बी है आपका वेस्टर्लीज, क्या है? वेस्टर्लीज। और सी है आपका क्या? ईस्टर्लीज, क्या है? ईस्टर्लीज। याद रखिएगा क्या है? ट्रेड विंड्स, वेस्टर्लीज, ईस्टर्लीज, है ना। यही एग्जांपल है planetary winds, global winds, prevailing winds या परमानेंट विंड्स की। और ये किसकी वजह से ओरिजिनेट हुई? हुई किसकी वजह से? आपके ग्लोबल प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से। अब सबसे पहले हम करेंगे किसके बारे में बच्चा? आपका ट्रेड विंड्स के बारे में करेंगे। किसके बारे में करेंगे? ट्रेड विंड्स के बारे में। ट्रेड विंड्स के बारे में मैं मिटा रहा हूं बच्चा, इसको, इसको मैं मिटा रहा हूं, राइट। देखिए अगर कोई पूछे कि ट्रेड विंड्स क्या हैं, आपने बोलना है ये वो विंड्स हैं जो चलती हैं आपकी sub tropical high pressure belt से equatorial low pressure belt in both hemisphere, in both hemispheres. अब मुझे बताओ भैया इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट कहां पे है? तो मैं ब्लैक के साथ कर रहा हूं। This is whole your equatorial low pressure belt है ना, ये ये इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है। सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट कौन सा है? ये, ये पूरा देखिए सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर, ऊपर भी है तो नीचे भी है। अब यहां हाई प्रेशर है, यहां लो प्रेशर है, है ना। अब ये इक्वेटर के ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है, ये इक्वेटर के नीचे सदर्न हेमिस्फीयर है। तो विंड यहां से भी इक्वेटर की तरफ चलेगी, यहां से विंड इक्वेटर की तरफ चलेगी। इन्हीं विंड्स को हम क्या बोलते हैं? यही विंड्स, यही विंड्स को हम क्या बोलते हैं भैया? आपका ट्रेड विंड्स। क्या बोलते हैं? Trade winds. अब वो ट्रेड विंड्स जो आपकी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में चल रही हैं उनको हम बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट ट्रेड विंड्स। क्या बोलते हैं? North east trade winds. और वो ट्रेड विंड्स जो आपके सदर्न हेमिस्फीयर में चलती है, मतलब सदर्न हेमिस्फीयर में वो ट्रेड विंड जो sub tropical high pressure belt से इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट की तरफ मूव कर रही है, उसको हम बोलते हैं साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स। क्या बोलते हैं? South east trade winds. Clear है बच्चा? अब देखिए विंड को आना था सीधा, है ना, विंड को चलना था सीधा, लेकिन मुझे बताओ क्या विंड हाई प्रेशर से लो प्रेशर सीधा चल पाएगी? कौन बोल रहा है चल पाएगी? अगर जिसको लग रहा है चल पाएगी तो उसको वीडियो फिर से देखनी है, और जिसको लग रहा है कि नहीं चल पाएगी तो बिल्कुल सही है, क्योंकि अर्थ रोटेट कर रही है। अब ये हिस्सा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है। मैंने क्या बोला, जब भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कोई विंड मूव करेगी, ऑब्जेक्ट मूव करेगा, वो कहां डिफ्लेक्ट होगा? राइट। अब मुझे बताओ ये जो हवा है ये साउथवर्ड क्या कर रही है? भाई साहब फेस कर रही है, इसका राइट क्या हुआ? ये मेरी बात क्लियर हो रही है? इसका राइट क्या हुआ ये, तो इसको आना था सीधा, बट डिफ्लेक्ट होगी अपने कहां पे, राइट में। क्या डिफ्लेक्ट होगी अपने राइट में। क्लियर है, समझ गए? और सदर्न हेमिस्फीयर में विंड हमेशा कहां डिफ्लेक्ट होगी अपने लेफ्ट में। विंड को जाना था सीधा, बट विंड अपने कहां होगी, आपके लेफ्ट में डिफ्लेक्ट होगी। अब देखिए बच्चा, जो डायरेक्शन है ना वो कैसे कैसे मेयर की जाती है, डायरेक्शन कैसे मेयर की जाती है। अब इसको मैं इरेज कर रहा हूं, डायरेक्शन कैसे मेयर की जाती है बच्चा। ये है आपका नॉर्थ, ये है आपका साउथ, ये वेस्ट, ये ईस्ट। नॉर्थ और ईस्ट वाले पोर्शन को हम बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट। साउथ और ईस्ट के बीच में जो होगा उसको बोलते हैं साउथ ईस्ट। इसको बोलेंगे साउथ वेस्ट, इसको बोलेंगे आपका नॉर्थ वेस्ट। जब डायरेक्शन ऐसे है, राइट, जब डायरेक्शन ऐसे है तो नॉर्थ से आ रही है, जब डायरेक्शन ऐसे है तो साउथ से आ रही है, जब डायरेक्शन ऐसे है तो हम उसको बोलेंगे वो क्या, नॉर्थ वेस्ट। याद रखिएगा, जब डायरेक्शन ऐसे है नॉर्थ वेस्ट, जब डायरेक्शन ऐसे होगी तो हम उसको क्या बोलेंगे, साउथ ईस्ट। जब डायरेक्शन ऐसी होगी तो हम उसको क्या बोलेंगे, नॉर्थ ईस्ट। जब डायरेक्शन ऐसी होगी उसको हम क्या बोलेंगे, साउथ वेस्ट। आपने सुना होगा जून जुलाई अगस्त सितंबर में, राइट है ना, जो मानसून इंडिया में आते हैं हम उनको क्या बोलते हैं, south west monsoon. South west monsoon क्यों? क्योंकि जो हवा की डायरेक्शन होती है वो ऐसे है। मेरी बात क्लियर है, समझ गए? अब मैं बोल रहा हूं नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जो विंड चल रही है वो नॉर्थ ईस्ट है, तो देख रहे हो ये, ये आप डायरेक्शन देख रहे हो एरो की, मिला सेम डायरेक्शन। और सदर्न हेमिस्फीयर में जो विंड चल रही है वो क्या है आपका भाई साहब, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में है, तो क्या है? Are you getting it? समझ गए, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप ऊपर चलते हैं, ऊपर बच्चा देखिए यहां पे क्या है आपका, यहां पे लो प्रेशर बेल्ट है और यहां पे हाई प्रेशर बेल्ट है। अगर sub tropical high pressure belt से इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट की तरफ हवा चल रही है तो ऊपर भी तो लो प्रेशर की तरफ हवा चलेगी। तो आप विंड को जाना था सीधा, मैं बना रहा हूं ब्लैक ब्लैक कलर, विंड को जाना था सीधा, बट विंड डिफ्लेक्ट होगी अपने कहां पे, राइट पे, क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर विंड हमेशा कहां डिफ्लेक्ट होती है, अपने राइट पे डिफ्लेक्ट होती है। अब नीचे विंड को जाना था सीधा, बट विंड सदर्न हेमिस्फीयर में कहां डिफ्लेक्ट होती है, अपने लेफ्ट को डिफ्लेक्ट होती है। अब ये जो विंड, ये जो विंड जो भैया आपकी sub tropical high pressure belt से इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट की तरफ चलती है, उसको हम बोलते हैं westerlies. What we call them, we call them westerlies. क्या बोलते हैं, या इसको एरो देके मैं लिखता हूं, रुकिए, इसको आपको और अच्छे से समझ आएगा। इसको हम बोलते हैं वेस्टर्लीज। क्लियर हो गया बच्चा? वेस्टर्लीज क्या है? वेस्टर्लीज वो हवाएं हैं, वो ग्लोबल विंड्स की एग्जांपल हैं जो कहां से कहां चलती हैं, आपकी सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट से equatorial low pressure, sorry sub polar low pressure belt की तरफ। अब बच्चा ऊपर देखिए, ऊपर क्या है, ऊपर है पोलर हाई प्रेशर बेल्ट, नीचे सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट। विंड को वापस चलना था ऊपर से नीचे, बट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर विंड का डिफ्लेक्ट हो गया अपने राइट को, क्या डिफ्लेक्ट हो गई अपने राइट को। अब वो हवा जो पोलर हाई प्रेशर बेल्ट से सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट की तरफ चलती है उसको हमने नाम दिया है ईस्टर्लीज। दोनों तरफ बचा, दोनों तरफ। अब नीचे देखिएगा, विंड को जानता सीधा, बट विंड डिफ्लेक्ट होगी अपने कहां पे, कहां पे, आपके लेफ्ट में। उसको अगेन हमने क्या बोला, ईस्टर्लीज। ये विंड बचा पूरे साल रहती हैं क्योंकि ग्लोबल Pressure Belts जो हैं वो पूरे साल आपको देखने को मिलते हैं, इसीलिए, इसलिए इनको परमानेंट विंड्स बोलते हैं। अब अगर कोई आपको बोले कि हवा की डायरेक्शन साउथ वेस्ट है तो आपको ये याद रखना, साउथ वेस्ट ये है। कोई बोले हवा की डायरेक्शन नॉर्थ वेस्ट है तो हमेशा ये होगी। नॉर्थ वेस्ट को आप ऐसे नहीं बनाओगे, ये क्या बन गई, ये साउथ ईस्ट होगी, याद रखिएगा। मेरी बात क्लियर है? डन बच्चा, कोई दिक्कत तो नहीं, पक्का समझ आ गया है ना। तो ये था आपके Pressure Belts के बारे में और आपके किसके बारे में भैया, <clears throat> आपके विंड सिस्टम के बारे में। अब थोड़ा आगे चलते हैं हम, राइट, आगे चलते हैं, थोड़ा इक्वेटर के बारे में पढ़ लेते हैं कि इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट क्या है। बच्चा देखिए, मैंने यही बताया, मैंने बोला कि ये जो बेल्ट है ये किसके पास, विसिनिटी होता है नजदीक। इसको मैं जूम इन कर लूं, थोड़ा दिख रहा है आपको अच्छे से, ठीक है। बोला ये बेल्ट कहां मिलती है, बिल्कुल नजदीक किसके मिलते हैं, इक्वेटर में। कहां से कहां लोकेटेड है बच्चा, देखो लिखा हुआ है 10 डिग्री नॉर्थ से 10 डिग्री साउथ के बीच में लोकेटेड है, राइट। कैसे बनती है, क्योंकि यहां पे सन की हमेशा वर्टिकल रेज या डायरेक्ट रेज पड़ती हैं, जिसकी वजह से टेम्परेचर क्या रहता है जी, बहुत हाई रहता है। और टेम्परेचर हाई होने की वजह से जो ग्राउंड सरफेस है वो बहुत ज्यादा हीटेड यानी गर्म हो जाता है, और उसके कांटेक्ट में जो भी एयर की जो लोअर लेयर आती है वो भी हीट अप होकर एक्सपैंड करती है और क्या हो जाती है लाइट, जिसकी वजह से प्रेशर भी क्या हो जाता है, कम हो जाता है, राइट। और बोला कॉन्सिक्वेंटली इसी के कॉन्सिक्वेंस की वजह से, इसी के कारण ये एयर ऊपर की तरफ जाके क्या क्रिएट कर देती है, लो प्रेशर। कहां पे, ग्राउंड सरफेस पे। क्लियर है, समझ गए? चले हम आगे। अब देखो बच्चा, इसको अभी छोड़ते हैं, इसको हम नेक्स्ट में करेंगे, इसको हम नेक्स्ट में करेंगे। अब क्या आ गया बच्चा, बोला इक्वेटर लो प्रेशर बेल्ट को हम क्या बोलते हैं भैया, डोल्ड्रम भी बोलते हैं। डोल्ड्रम का मतलब है बहुत काम कंडीशन, बहुत काम, क्योंकि <clears throat> आप सपोज करिए कि मेरी टर्बन इक्वेटर है और ये जो दो हवाएं हैं, ये एक ट्रेड विंड है, ये दूसरी ट्रेड विंड है, ये आ रही है इक्वेटर की तरफ, कहां से आ रही है, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट की तरफ से इक्वेटर की तरफ आ रही है। अब जब इक्वेटर की तरफ ये आ रही हैं तो आते हुए मेरे हाथ देखना ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट हो रहे हैं। क्यों ऊपर की तरफ क्यों जा रहे हैं भाई, क्योंकि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है भैया कि आपका जो एयर क्या हो गई, गर्म हो गई, है ना। अब जब एयर ऊपर गर्म होगी, नीचे आप देखो, आपको बरसातों के मौसम में क्या होता है, बरसातों के मौसम में सबसे ज्यादा दिक्कत टेम्परेचर नहीं है, सबसे ज्यादा दिक्कत है भाई साहब गुम, ह्यूमिडिटी बोलते हैं उसको, राइट। बड़ी काम कंडीशन हो जाती है।
पसीना ही पसीना चलता है, राइट? क्योंकि एयर जो है वो सारी जो हॉरिजॉन्टल चल रही थी वो हीटअप होके क्या होगी, ऊपर की तरफ चलेगी, जिसकी वजह से यहां पे बहुत काम कंडीशन लगी। इसी को हमने क्या बोला, डोलड्रम बोला। डोलड्रम कहां मिलेगा आपका, इक्वेटर में। और बच्चा इसका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट डोलड्रम का याद रखना, ये 5 डिग्री नॉर्थ से 5 डिग्री साउथ के बीच में आपको डोलड्रम मिलता है। क्या मिलता है, बीच में आपको डोलड्रम देखने को मिलेगा, ठीक है। क्यों मिला, लिखा है due to excessive heating, horizontal movement of air is absent. Why it is absent? क्योंकि इट ऑल रोज अप, है ना, सारी ऊपर चलेगी। क्लियर है। अब <clears throat> बोला इक्वेटोरियल ट्रफ, बच्चा याद रखिएगा लो प्रेशर का मतलब ट्रफ है। अब जब प्रेशर, लो प्रेशर एलोंगेटेड है, लंबा लो प्रेशर ना, उसको हम ट्रफ बोलते हैं। सिंपल, क्या बोलेंगे हम, elongated low pressure is called trough, right. बोला ये ट्रफ किसके कारण बनता है, because of convergence of trade winds. ये ट्रेड विंड्स आई, सॉरी, ये ट्रेड विंड्स आई, ट्रेड विंड्स आके कन्वर्ज हुई और राइज होगी, और यही पार्ट को हम आईटीसीजेड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ITCZ. What is the meaning of ITCZ? Intertropical convergence zone. क्या लिखा हुआ है ये देखिए, इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन। ये क्या है बच्चा, ये दो जब ट्रेड विंड्स आके मिलती हैं तो इसी जोन को हम क्या बोलते हैं, intertropical convergence zone, and it is a very very calm condition, जिसका दूसरा नाम क्या रखा हमने, डोलड्रम भी रखा है। ठीक है, क्लियर है। आगे चल रहे हैं बच्चा, आगे चल रहे हैं। आ गया sub tropical high pressure belt. इसके बारे में भी हमने देखा, sub tropical high pressure belt के बारे में हमने क्या देखा, ये कहां मिलता है, अभी हमने पढ़ा 25 से 35 डिग्री नॉर्थ दोनों हेमिस्फीयर्स में, राइट। <clears throat> तो नदर्न हेमिस्फीयर में इसको क्या बोलते हैं, कुछ नहीं है, north sub tropical high pressure belt. Southern hemisphere में क्या लगा देंगे, सब ट्रॉपिकल के आगे साउथ लगा देंगे बच्चा। फॉर्मेशन क्या है, बोला हाई प्रेशर बेल्ट इस लैटिट्यूड में इसलिए बनता है क्योंकि हवा जो है यहां पे सेटल होती है, जो कहां राइज हुई होती है, इक्वेटर में। देखिए बच्चा, देखिए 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 देखिए, आप इस बात को समझ पाएंगे। हम्म, हम्म, हम्म। बोला हवा यहां सेटल होगी, ये वही हवा है जो इक्वेटर से क्या हुई थी, राइज हुई थी, है ना। तो भाई ये जो हवा यहां पे सेटल क्यों हुई, हवा रुकने के कारण, और भैया आपका क्या वो आपका डिसेंट फ्रिक्शनल फोर्स के कारण वो क्या होगी भैया आपका यहां पे उसने हाई प्रेशर बेल्ट बना लिया। बच्चा आगे चल रहे, देखिए क्या यही लिखा है, ठीक है। High pressure belt in this latitude is because of settling down of winds which arose in equatorial region and got deflected towards poles due to earth's rotation. अभी हमने क्या कोरियोलिस फोर्स है ना, तो इसलिए बोलते हैं ये जो हाई प्रेशर बेल्ट है ये डायरेक्ट हीट का कारण नहीं है, ये क्या है, dynamically induced pressure belt, dynamic forces से बने हुए हैं। ठीक है, आगे चल रहे हैं बच्चा, आगे चल रहे हैं। अब बोला <clears throat> यहां पे वेदर कंडीशन क्या है। मुझे एक बात बताओ बच्चा, जब हवा चलती है, ऐसे कभी हवा खाई कि मम्मी हवा चल रही है, वो फैन को छोड़ देना बच्चा, नेचुरल बोल रहा हूँ, नेचुरल नेचुरल हवा हमेशा आपको यहां से आती हुई मिलेगी, यहां से आती है अपने लेफ्ट राइट या नॉर्थ साउथ से मिलती है, ईस्ट वेस्ट या नॉर्थ साउथ से मिलती होगी, राइट। आप ऊपर से आती हो अभी हवा को अभी आप कभी फील नहीं कर पाओगे। उसको कौन फील कर पाता है भाई साहब? आपके ईगल वगैरह, डन है ना, जो आपके पैराग्लाइडर्स वगैरह वो फील होता है। आप ऐसे हवा को वर्टिकली फील नहीं कर पाओगे। तो वर्टिकल जब एयर राइज कर जाए ना या एयर फॉल करे तो हमेशा क्या कंडीशन क्रिएट करते हैं? काम कंडीशन। वहां पे हमेशा आपको कामनेस मिलेगी। तो आप देखिए कि इसने इनने क्या बोला, वेदर कंडीशन क्या है, एयर नीचे की तरफ आ रही है, राइट। एयर नीचे के, अगर एयर ऐसे चल रही होती तभी एयर आपको फील होती। एयर नीचे की तरफ आ रही है, ये एयर वर्टिकली ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है, हमेशा क्या रहेगा, काम कंडीशन रहेगी। और जब एयर नीचे की तरफ आ रही है तो वो बारिश नहीं करवा पाती। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे आप नीचे आते जाओगे, अर्थ सरफेस की तरफ आते जाओगे, टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। टेम्परेचर अगर एयर का बढ़ेगा तो इवेपोरेशन होगी, ना कि कंडेंसेशन। इसीलिए आप ये देखोगे कि 25 डिग्री नॉर्थ और 25 डिग्री साउथ में आपको ज्यादातर क्या मिलते हैं, डेजर्ट्स मिलते हैं। क्यों डेजर्ट्स मिलते हैं? यहां पे काम कंडीशन है, एयर ऊपर से नीचे की तरफ आते हुए जब वो नीचे आती है वो गर्म होती जाती है, होती जाती है, जिसकी वजह से उसमें कंडेंसेशन पॉसिबल नहीं होती। अब चलते हैं आगे, बोला इसको क्या बोला जाता है, हॉर्स लैटिट्यूड भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Horse latitude. आप सपोज करिए समुद्र है, इमेजिन कीजिए समुद्र है और ये शिप है, राइट। ये क्या है जी आपकी, बच्चा इतनी अच्छी नहीं बनाई, बस देख लेना ये शिप ही है, राइट, है ना, ये शिप है। तो बच्चा पुराने टाइम पे क्या होता था, मेडिवल टाइम पे क्या होता था, आपने सुना होगा कि बहुत सारे घोड़े के शौकीन होते थे हमारे जो इंडिया में राजा होते थे, और अरब देशों से बहुत ज़्यादा ट्रेड होता था घोड़ों का और बहुत ज़्यादा व्यापार होता था। अब जब वो वहां से निकलते थे अरेबियन सी से, जब वो आते थे कहाँ की तरफ, आपके इंडिया की तरफ ट्रेड करने, राइट, तो आप जब ये इस बेल्ट पे फंसते थे, अब मुझे एक बात बताओ, उस वक्त तो इंजन होते नहीं थे, उस वक्त आपको हाथों से है ना बोट चलानी पड़ती थी। अब जब इस जगह पे पहुंचते थे, मुझे बताओ हवा है ही नहीं है यहाँ पे, हवा ऊपर से नीचे आ रही है, शिप को क्या चाहिए, या तो हवा ऐसे चलनी चाहिए या तो हवा ऐसे चलनी चाहिए। अब ऐसी हवा को शिप क्या करेगा? अब जब ये यहां इस जगह में आके फंसते थे ना, राइट, इनके शिप का बहुत ज्यादा भार होता था, राइट, लोड बहुत ज्यादा होता। अपने लोड को कम करने के लिए उस जगह से फटाफट निकलने के लिए वो क्या करते हैं, अपने घोड़े जो हैं वो इसमें फेंक देते थे समुद्र में। तभी इसका नाम क्या पड़ गया, सब ट्रॉपिकल हाई प्रेशर बेल्ट का हॉर्स लैटिट्यूड। क्लियर है मेरे दोस्तों, समझ गए? यहां पे कोई दिक्कत तो नहीं? आगे चल रहा हूं अब मैं, अब मैं आगे चल रहा हूं बच्चा। आगे आ गया क्या, the sub polar low pressure belt. <clears throat> हमने देखा कि कहां मिलता है, यहां पे बच्चा इन्होंने गलत लिखा हुआ है, ये आपका 45 degree north to 65 degree north है, याद रखिएगा दोनों जगह में 45 degree north to 65 degree north, याद रखिएगा। These pressure belts are again created because of dynamic forces. Dynamic forces क्या हैं? दो डिफरेंट कंट्रास्टिंग एयर मासेस का मिलना। और मैंने आपको क्या बताया, जब कोल्ड एयर वार्म एयर जब भी मिलेंगी ऑपोजिट डायरेक्शन से एक दूसरे की तरफ आएंगी तो वहां पे वो कभी मिक्स नहीं हो पाएंगी, और जिस जगह पे वो मिलने की कोशिश करेंगी, कन्वर्ज करेंगी, उसको हम क्या बोलते हैं, फ्रंट्स बोलते हैं। और ये किसके कारण बना है, फ्रंट्स के कारण बना है। देखो बच्चा लिखा हुआ है due to rotation of earth.
Air develops a tendency of being thrown outwards and spreading outwards, है ना भाई। अर्थ रोटेट कर रही है तो एयर क्या होती है भाई साहब, कोई भी चीज रोटेट कर रही है उस पर कोई चीज मूव करेगी तो बाहर की तरफ गिरेगी, है ना। अब यहां पे क्रिएट होता है क्या प्रेशर बेल्ट, किसकी वजह से? आपका कोल्ड एयर और वार्म एयर के मिलने के वजह से, जिसको हम क्या बोलते हैं, फ्रंट। आगे चल रहे हैं बच्चा, आगे आ गया आपका क्या, <clears throat> आगे आपका आ गया किसका फॉर्मेशन, आपका पोलर हाई प्रेशर बेल्ट का फॉर्मेशन। तो मुझे बताओ पोलर हाई प्रेशर बेल्ट तो हमने देखा ही कि पोलर हाई प्रेशर बेल्ट किसकी वजह से बनते हैं, आपके टेम्परेचर बहुत ज्यादा कम होने की वजह से। देखो polar regions are characterized by very low temperature throughout the year and hence high pressure persists at pole, high pressure persists, persists at poles which overcomes even high Coriolis force. I hope दोस्तों this was all about your pressure belts and wind system, है ना। आगे हम नया टॉपिक कंटिन्यू करेंगे जिसका नाम रहेगा टेम्परेचर और किस तरीके से टेम्परेचर को पढ़ा जाता है। दोस्तों ये बहुत ही डिटेल में आपको वीडियो कराई गई है, ऐसे ही वीडियोस को डिटेल में देखने के लिए please subscribe, like our video, subscribe our channel and do share our videos with your friends. Thank you so much दोस्तों।